तो यह अपना अगला वीडियो जिसमें हम बात करेंगे इंडिया Central Asia रिलेशंस की। रिसेंटली Central Asia के जो देश हैं वहां के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स इंडिया आए हैं हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अजीत डोभाल के साथ सिक्योरिटी के मसले पे मीटिंग करने। ऐसे में उन्होंने कई सारी बातें करी सिक्योरिटी रिलेटेड और ओवरऑल जो इंडिया Central Asia का रिलेशन है उन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए कई सारे मुद्दों पे बात हुई। सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले यह है दुनिया का मैप हमारे सामने और हम यह समझने की कोशिश करेंगे कि Central Asia जो हमारे लिए आज इतना इंपॉर्टेंट है उसकी वजह क्या है। यहां पे अगर हम समझने की कोशिश करें तो यह है अपना इंडो पैसिफिक एरिया। यह पूरा एरिया इंडो पैसिफिक एरिया जहां पे इंडिया ऑलरेडी इंडो पैसिफिक की पॉलिसी फॉलो कर रहा है क्वाड के देशों के साथ। आपको पता है कि हमने क्वाड नाम का एक ग्रुप बनाया जिसमें इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान और यूएस हैं और वो चारों देश मिलके यहां पे freedom of navigation and overflight maintain करने की कोशिश कर रहे हैं और यहां पे चाइना के बढ़ते हुए इन्फ्लुएंस को रोकने की कोशिश की जा रही है। इंडिया ने यह देखा कि जब हमारा क्वाड में एक पूरा सिस्टम सेट हो चुका है और इंडो पैसिफिक में हम चाइना को रोकने की कोशिश कर चुके हैं, हमारा काम शुरू हो चुका है चाइना को रोकने का यहां पे, उन्होंने यह देखा कि इस पूरे एरिया के अलावा चाइना की जो प्रेजेंस है वो इस एरिया में बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। अगर हम ये पूरे एरिया की बात करते हैं इंक्लूडिंग कजाकिस्तान, अगर हम इस पूरे एरिया की बात करते हैं तो चाइना ने यहां पे इन एरियाज में Central Asia के देशों में अपने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव से, जिसका one belt one road initiative है, जिसको बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव भी बोला जाता है, इस पर्टिकुलर इनिशिएटिव के अंदर चाइना ने तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, किर्गिस्तान और कजाकिस्तान, इन पांच देशों में काफी मैसिव इन्वेस्टमेंट यहां पे चाइना ने किया। रिसेंटली दो वीडियो पहले मैंने आपको एक मुद्दा और बताया था कि जो ताजिकिस्तान नाम का देश है इसके ऊपर चाइना का इतना ज्यादा उधार हो गया कि चाइना ने इसका पामीर नॉट एरिया जो है वो हथिया लिया। चाइना ने बोला कि आप मेरा उधारी का पैसा वापस नहीं कर पा रहे हो तो आप अपना पामीर नॉट का जो माउंटेन एरिया है वो आप मुझे दे दो। तो चाइना का जो नियो कॉलोनियल एक्सपेंशन है, चाइना का जो बढ़ता हुआ वर्चस्व है, वो हमारे को इस एरिया में देखने को मिला। हमने यहां पे सोल्यूशन निकाला क्वाड का। अभी इस पूरे एरिया में, ये जो Central Asia का एरिया है, यहां पे चाइना के बढ़ते हुए इन्फ्लुएंस को रोकने के लिए और इंडिया Central Asia रिलेशंस को प्रमोट करने के लिए भारत जो है Central Asia पे काफी ज्यादा फोकस कर रहा है। Reason number one. Reason number two, India ने रिसेंटली यहां पे एक एरिया है जिसको कहते हैं यूरेशिया।
ये जो यूरेशिया नाम का रीजन है, इस पूरे रीजन के ऊपर काफी ज्यादा फोकस करना शुरू करा है। अगर आप मैप में समझें कि ये जो यूरेशिया वाला एरिया, ये कौन सा एरिया होता है, यूरेशिया वाला एरिया होता है यूरोप प्लस Central Asia, इन दोनों एरियाज को मिला के यूरेशिया बोलते हैं। तो ऐसे में आप देखोगे कि भारत जो है वो इधर यूरोप में और यहां Central Asia में काफी ज्यादा प्रोएक्टिव हो गया है। तो ये फैक्टर्स के चलते हमने क्या समझा कि इंडो पैसिफिक के बाद आज की तारीख में इंडिया जो है चाइना के इन्फ्लुएंस को यहां पे कम करने के लिए और अपने स्ट्रेटेजिक इन्फ्लुएंस को बनाने के लिए, अपने रिलेशंस को बनाने के लिए यूरेशियन पॉलिसी के अंदर Central Asia के साथ क्लोज रिलेशंस एस्टैब्लिश कर रहा है। हमने ये बात समझी, ठीक है। तो मैंने आपको बताया कि इन देशों के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स हैं वो इंडिया आए हुए हैं। सवाल उठता है कि यहां पे सबसे बड़ा प्रायोरिटी एरिया क्या है। अगर आप ये ग्लोबल मैप पे देखें आपको दिखेगा ये है अफगानिस्तान, ये है पाकिस्तान, ठीक है। इन दोनों के ऊपर यहां पे ये रहा Central Asia, ये रहा Central Asia. ये जो पूरा एरिया है ये आतंकवाद का एक अड्डा बना हुआ है। यहां से इंडिया की तरफ भी आतंकवाद आता है और यहां से Central Asia की तरफ भी आतंकवाद जाता है। आप देखिए ये है अफगानिस्तान, मैप में अगर आप देखेंगे तो ये है अफगानिस्तान। अफगानिस्तान से यहां पे तुर्कमेनिस्तान, ये तुर्कमेनिस्तान है, उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, इन एरियाज में अफगानिस्तान से आतंकवाद जाने लगा है और इसको डिप्लोमेसी की भाषा में बोलते हैं टेरर स्पिल ओवर। ये जो मैंने यहाँ पे कीवर्ड लिखा हुआ है टेरर स्पिल ओवर, ये आप मुख्य परीक्षा में और निबंध में लिख सकते हो टेरर स्पिल ओवर। इसका मतलब यह है कि अफगानिस्तान से आतंकवाद निकल के ये Central Asia के देशों में जाने लगा है। बेसिकली यहां पे आपको पता है कि तालिबान है जो कि पाकिस्तान द्वारा कंट्रोल्ड है। यहां पे ये पूरा का पूरा जो है दुनिया का आतंकवाद का अड्डा है। इंडिया की तरफ तो आतंकवाद आ ही रहा था, लेकिन Central Asia के देशों ने बोला है कि अफगानिस्तान से ये जो आतंकवाद है अब हमारे देशों में भी आने लगा है, जिसकी वजह से हमारे यहाँ सिक्योरिटी क्राइसिस बनने शुरू हो गए हैं। एक बात तो पहला मसला जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स ने डिस्कस करा वो था टेरर स्पिल ओवर का मसला अफगानिस्तान पाकिस्तान से। इसके अलावा दूसरा मसला जो डिस्कस किया गया वो था स्टेबिलिटी इन अफगानिस्तान। आप अगर गौर से देखें तो अफगानिस्तान जो है वो इन देशों के साथ काफी लंबा बॉर्डर यहां पे शेयर करता है। और आपको पता है आज की तारीख में अफगानिस्तान में तालिबान की सरकार है जो कि डेमोक्रेटिक सरकार नहीं है। यहां पे काफी ज्यादा आतंकवाद फैल चुका है और काफी ज्यादा यहां पे इंस्टेबिलिटी हमारे को देखने को मिलती है, ठीक है। नाउ इन्होंने ये बोला कि जब अफगानिस्तान में इंस्टेबिलिटी है तो वो इंस्टेबिलिटी हमारे यहां भी आएगी। कैसे सर?
बेसिकली यहां से आतंकवाद स्पिल ओवर तो हो ही रहा है, लेकिन अफगानिस्तान से लोग अपनी जान बचाने के लिए रेफ्यूजीज जो हैं वो सबसे पहले कहां जाएंगे? आप ध्यान से देखेंगे मैप में तो Central Asia की तरफ जाएंगे। तो यहां से यह मुद्दा निकला कि अफगानिस्तान में हमारे को स्टेबिलिटी की काफी ज्यादा जरूरत है, वरना रेफ्यूजीज, इलीगल माइग्रेंट्स और आतंकवादी अफगानिस्तान से निकल के Central Asia में जाते रहेंगे, जिसकी वजह से यहां पे सिक्योरिटी क्राइसिस बने रहेंगे। इसी के साथ तीसरा मसला है टेरिटोरियल इंटीग्रिटी का। इन देशों के बीच में आपस में कई सारे छोटे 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 बॉर्डर डिस्प्यूट्स हैं। इन्होंने बोला कि हमारे को ये बॉर्डर डिस्प्यूट रिजॉल्व करने हैं जिससे कि Central Asia जो है वो काफी ज्यादा पीसफुल बन सके। यहां पे अगर आप ध्यान से देखें 1995 में इंडिया ने एक बार कोशिश करी थी Central Asia के देशों के साथ अच्छे रिलेशंस मेंटेन करने की under what is known as look north policy. आपको पता है 1992 में हमने लुक ईस्ट पॉलिसी शुरू करी थी जो कि काफी सक्सेसफुल रही थी। उसी लाइंस पे जो लुक ईस्ट पॉलिसी है उसी लाइंस पे हमने 1995 में एक लुक नॉर्थ पॉलिसी एस्टैब्लिश करी थी, ये Central Asia देशों के साथ अच्छे रिलेशन एस्टैब्लिश करने के लिए। लेकिन उस टाइम पे ऑलरेडी हम काफी ज्यादा अपनी परेशानियों में घिरे हुए थे, पाकिस्तान के साथ युद्ध हो रहा था, आतंकवाद हो रहा था और ये सारे मसले थे, तो ऐसे में Central Asia के ऊपर हम उस टाइम ज्यादा ध्यान दे नहीं पाए। लेकिन अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बोला कि इन सारे फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए हमारे को Central Asia के साथ कोलैबोरेट करना है, अपनी यूरेशिया वाली पॉलिसी के अंडर हमारे को Central Asia के साथ कोलैबोरेट करना है, और इसलिए हम इस पॉलिसी को नाम देते हैं extended neighbourhood policy of India. कि ये जो Central Asia है ये हमारे एक्सटेंडेड नेबरहुड में हमसे बस थोड़ा सा ही ऊपर है, हमारे इमीडिएट नेबरहुड के जस्ट हल्का सा ऊपर है, इसलिए हम इस पॉलिसी को नाम देते हैं एक्सटेंडेड नेबरहुड पॉलिसी। तो बेसिकली हमने क्या समझा यहाँ पे सबसे पहले कि हमने इंडो पैसिफिक में क्वाड के थ्रू अपनी प्रेजेंस बनाना शुरू कर दिया, इनिशिएटिव लेना शुरू कर दिया, यूरेशियन पॉलिसी के अंदर Central Asia के साथ रिलेशन एस्टैब्लिश कर रहे हैं under the extended neighbourhood policy, right. तो इन सारे कारणों से Central Asia जो है हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट एरिया बन जाता है, ठीक है। सवाल उठता है कि अगर हम overall India Central Asia relation देखते हैं तो हमारे लिए सबसे बड़ा प्रायोरिटी एरिया यहां पे क्या है? हमारे लिए सबसे बड़ा प्रायोरिटी एरिया यहां पे है कनेक्टिविटी। आप ध्यान से देखिए कि जो Central Asia का पूरा एरिया है ये लैंडलॉक्ड एरिया है, ये समंदर से जुड़ा हुआ नहीं है। ये जो पांच देश आप देख रहे हो, तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, किर्गिस्तान और कजाकिस्तान, ये पांचों के पांचों देश लैंडलॉक देश हैं, इन्हें लैंडलॉक बोला जाता है, ये लैंडलॉक देश हैं। एंड यहां पे जाने का कोई समंदरी रास्ता नहीं है। फॉर एग्जांपल अगर हमारे को जापान जाना है तो हम यहां से आ सकते हैं, रशिया जाना है तो यहां से ऐसे निकल के जा सकते हैं, मतलब हमारे को कहीं भी जाना हो तो हम समंदर के रास्ते जा सकते हैं। लेकिन Central Asia एक ऐसे एरिया है जो समंदर से कनेक्टेड नहीं है, तो यहां पे या तो हवाई जहाज से जाया जा सकता है या फिर सड़क के थ्रू जाया जा सकता है। ठीक है, चैलेंजेस क्या हैं? अगर मेरे को Central Asia के साथ कनेक्टिविटी प्रमोट करनी है तो एक रास्ता निकलता है ये पाकिस्तान अफगानिस्तान से होके, और एक रास्ता निकलता है ये चाइना से होके। आपको पता है चाइना के साथ हमारे रिलेशंस ठीक नहीं है, तो ये हमारे को कभी भी रास्ता नहीं देगा। आपको यह भी पता है कि पाकिस्तान के साथ हमारे रिलेशंस अच्छे नहीं है, ये भी हमारे को रास्ता नहीं देगा। और अफगानिस्तान में सरकार इतनी ज्यादा अनस्टेबल है कि उसको खुद ही नहीं पता कि कल उसके साथ क्या हो जाएगा। ऐसे में सड़क के माध्यम से हमारी जो Central Asia की कनेक्टिविटी है वो यहां से पॉसिबल नहीं हो पाएगी। ठीक है, तो सवाल उठता है कि ये जो हमारा प्रायोरिटी एरिया नंबर वन है कनेक्टिविटी, कि हमारे को Central Asia के साथ कनेक्टिविटी प्रमोट करनी है, ये हम कैसे कर सकते हैं? ये है ईरान। आपको पता है ईरान के साथ हम दो मेजर प्रोजेक्ट्स एस्टैब्लिश कर रहे हैं। एक चाबहार, चाबहार पोर्ट प्रोजेक्ट जो यहां से निकलेगा, फिर उसके बाद इधर से निकल के अफगानिस्तान जाएगा, डेलेराम जरांज हाईवे। एक हो गया अपने चाबहार पोर्ट प्रोजेक्ट, और एक हो गया यहां से निकलने वाला international north south transport corridor, INSTC, international north south transport corridor जो इंडिया और रशिया को कनेक्ट कर रहा है। ये रशिया है, ये आप देखेंगे इधर मैप में, ये रशिया है, अजरबैजान के ऊपर ये रशिया है, दिस इज रशिया. ईरान से हम ये दो कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स डेवलप कर रहे हैं, एक चाबहार और एक international north south transport corridor. Recently India Central Asia का समिट हुआ था और उसमें यह बात हुई कि देखिए ईरान के ऊपर ये जो आप देश देख रहे हो यह है तुर्कमेनिस्तान। तुर्कमेनिस्तान में यहां पे एक पोर्ट है जिसे कहते हैं तुर्कमेन बाशी पोर्ट, तुर्कमेन बाशी पोर्ट, तुर्कमेन बाशी पोर्ट। हमने ये डिसाइड किया कि ये जो international north south transport corridor यहां से निकल रहा है, हम इसको एक्सटेंड कर देंगे यहां पे तुर्कमेन बाशी पोर्ट में। मतलब कि जो international north south transport corridor हमारा इंडिया और रशिया को कनेक्ट कर रहा है, इधर कैस्पियन सी में, ये कैस्पियन सी देख रहे हैं आप, इधर कैस्पियन सी से एक रास्ता निकाल के हम रशिया वाली ये जो ब्रांच है इसको तुर्कमेन बाशी पोर्ट तुर्कमेनिस्तान में इसको कनेक्ट कर देंगे। तो एक कनेक्टिविटी का प्रोजेक्ट ये निकलता है तुर्कमेन बाशी पोर्ट कैस्पियन सी के जरिए international north south transport corridor को कनेक्ट करते हुए।
दूसरा, रिसेंटली तुर्कमेनिस्तान, ईरान, इंडिया और इधर आप देख रहे हो यह है उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान के ऊपर है उज्बेकिस्तान। तुर्कमेनिस्तान और उज्बेकिस्तान ने रिसेंटली इंडिया और ईरान के साथ मीटिंग करी और यह बोला कि हमारे को चाबहार पोर्ट का एक्सेस दे दो। मतलब कि ये जो चाबहार पोर्ट यहां से निकल रहा है, ये इसका एक्सेस इन्हें चाहिए कि मतलब ऐसे सीधी सड़क के माध्यम से तुर्कमेनिस्तान उज्बेकिस्तान को चाबहार पोर्ट से जोड़ दिया जाए, जिसके लिए इंडिया और ईरान दोनों ने बोला कि हाँ हम इसके लिए मंजूर हैं, हम ये काम करने के लिए तैयार हैं। तो ऐसे में ये जो चाबहार पोर्ट है इसे तुर्कमेनिस्तान उज्बेकिस्तान से कनेक्ट किया जाएगा चाबहार पोर्ट को। तो आप ये देखिए कि ये जो Central Asia की कनेक्टिविटी की मैं बात कर रहा हूं कि एक चैलेंज है कि चाइना हमारे को रास्ता नहीं देगा, पाकिस्तान अफगानिस्तान हमारे को रास्ता नहीं देंगे, हमने इन दोनों को बाईपास करते हुए ईरान से international north south transport corridor और चाबहार पोर्ट प्रोजेक्ट को Central Asia से कनेक्ट करने की बात करी है थ्रू तुर्कमेन बाशी पोर्ट। तो हमारा प्रायोरिटी एरिया नंबर वन हो गया connectivity. Priority area number two है counter terrorism, security and counter terrorism. मैंने आपको बताया कि अफगानिस्तान से इस एरिया में टेरर स्पिल ओवर हो रहा है। जब भी इंडिया और Central Asia की बात होगी, मेंस में क्वेश्चन आएगा लिखने के लिए ढाई सौ वर्ड का, आप उसमें सबसे पहले कनेक्टिविटी की बात करोगे, एक्सटेंडेड नेबरहुड की बात करोगे, उसके अलावा जो आप बात करोगे वो है अपने काउंटर टेररिज्म की। काउंटर टेररिज्म का मतलब यह है कि इंडिया भी आतंकवाद से पीड़ित है और Central Asia भी आतंकवाद से पीड़ित है, तो ऐसे में हम दोनों को मिलकर आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई लड़नी चाहिए। इसके लिए इंडिया और ताजिकिस्तान ने मिलकर एक ग्रुप बनाया जिसको कहते हैं joint working group on terrorism. यह है इनिशिएटिव नंबर वन, पहला इनिशिएटिव। आतंकवाद को रोकने के कई सारे इनिशिएटिव्स हैं, जैसे कनेक्टिविटी के हमने दो इनिशिएटिव्स देखे थे, कौन से? एक international north south transport corridor जिसको तुर्कमेनबाशी से जोड़ देंगे और एक अपना चाबहार पोर्ट। सिमिलरली आतंकवाद को रोकने के कई सारे इनिशिएटिव्स हैं, जिसमें पहला इनिशिएटिव है joint working group on counter terrorism India Tajikistan के बीच में। दूसरा है, आपको पता है कि 2017 में इंडिया पाकिस्तान ने शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन करा था। शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एक बॉडी आती है जिसको कहते हैं रीजनल एंटी टेरर स्ट्रक्चर, जिसको रैट्स के नाम से भी जाना जाता है। शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के अंडर मिलके इंडिया और Central Asia के देश इस पूरे एरिया में आतंकवाद को रोकने की कोशिश करेंगे। मतलब कि बाइलेटरल कोलैबोरेशन और मल्टीलेटरल कोलैबोरेशन के अंडर हम जो है इस पूरे एरिया में आतंकवाद को रोकने की कोशिश कर रहे हैं। Joint working group and regional anti terror structure.
तीसरा है trade, energy and supply chains. तो पहला प्रायोरिटी एरिया कनेक्टिविटी, दूसरा आतंकवाद और तीसरा है trade, energy and supply chains. Basically ये जो आप एरिया देख रहे हो, कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, ये पूरा एरिया जो है ये बहुत ही ज्यादा एनर्जी रिच एरिया है। यहाँ पे काफी ज्यादा ऑयल और गैस हमारे को देखने को मिलता है, ये एनर्जी रिच एरिया है, ठीक है। तो ऐसे में क्या हो रहा है, ऐसे में एक पाइपलाइन प्रपोज की गई थी यहाँ पे, ये तुर्कमेनिस्तान है, ये एक इस प्रकार से पाइपलाइन प्रपोज करी गई थी जिसे कहते हैं Tapi gas pipeline. Tapi gas pipeline एक इस प्रकार से पाइपलाइन जो है प्रपोज की गई थी, जो कि निकलेगी तुर्कमेनिस्तान से अफगानिस्तान, पाकिस्तान और इंडिया, तापी गैस पाइपलाइन, जिससे कि हमारे को इस एरिया का कैस्पियन सी में जो इधर ऑयल और गैस है वो मिल सके, ये पाइपलाइन प्रपोज की गई थी। लेकिन पाकिस्तान ने बोला कि ये पाइपलाइन क्योंकि इंडिया जाती है तो मैं इसमें शामिल नहीं होऊंगा, और अफगानिस्तान में सिक्योरिटी सिचुएशन ठीक नहीं थी। इन दोनों स्थितियों को देखते हुए ये तापी गैस पाइपलाइन कभी मटेरियलाइज हो ही नहीं पाई। एक बात, इसके अलावा हम जो है अभी दूसरे तरीके एक्सप्लोर कर रहे हैं कि किस तरीके से हम Central Asia का ऑयल और गैस जो है वो खरीद सकें, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम दिस, कोविड के बाद और रशिया यूक्रेन क्राइसिस के बाद सप्लाई चेन डिसरप्शन हुआ, जिसकी वजह से Central Asia में फूड इन्फ्लेशन काफी ज्यादा इंक्रीज हो गया। आपको पता है कि कोविड के टाइम पे हमारा सप्लाई चेन डिसरप्शन काफी मैसिव हुआ था, जिसमें यह हुआ था कि फूड और फ्यूल की जो सप्लाईज थी वो इंपैक्ट हो गई थी। अभी जब ये जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स सारे देशों के इंडिया आए हुए हैं, यहाँ पे सप्लाई चेन्स को लेकर काफी मेजर बातचीत हो रही है कि किस प्रकार से फूड और फ्यूल की जो बातचीत है उसको इंश्योर किया जा सके, जो फूड और फ्यूल की बातचीत है उसको हम इंश्योर कर सकें, कि मतलब जो सप्लाई चेन्स हैं उनको किस प्रकार से इंश्योर किया जा सकता है, वो बात हम यहाँ पे कर रहे हैं Central Asia के साथ। तो देखिए Central Asia क्योंकि एनर्जी रिच है, तो एक तो तापी गैस पाइपलाइन जो मटेरियलाइज नहीं हो पाई, और साथ में फूड एंड फ्यूल की सप्लाईज की यहाँ पे बात चल रही है कि वो सप्लाई चेन्स को किस तरीके से रेजिलिएंट बनाया जा सकता है। तो यह है तीसरा एरिया ऑफ कोऑपरेशन। सवाल उठता है कि आज की तारीख में अगर हम इंडिया Central Asia के चैलेंजेस की बात करते हैं तो क्या चैलेंजेस हैं। सबसे पहले ये अफगानिस्तान है। अफगानिस्तान की जो स्थिति है वो सबसे बड़ा चैलेंज है कि जब तक यहाँ पे स्टेबल सरकार नहीं आती Central Asia अनस्टेबल रहेगा, और साथ में जो इधर टेरर स्पिल ओवर है वो काफी बड़ा चैलेंज बना रहेगा। इसी के साथ ये जो Central Asia का पूरा एरिया है ये रशिया के ऊपर काफी डिपेंडेंट रहता है, अपने ट्रेड के लिए, इकोनॉमी के लिए, फूड सप्लाईज के लिए रशिया के ऊपर काफी डिपेंडेंट रहता है। अब क्योंकि रशिया जो है वो यूक्रेन के साथ वॉर पे है, तो ऐसे में इन Central Asia के देशों के ऊपर भी काफी ज्यादा इकोनॉमिक प्रभाव पड़ रहा है, क्योंकि एकदम इनके नेबरहुड में लड़ाई हो रही है। इस वजह से Central Asia आजकल काफी ज्यादा परेशान है और ऐसे में इंडिया Central Asia का जो रिलेशन है वो पूरे तरीके से आगे नहीं बढ़ पा रहा है। तो आपको अगर वो पूछता है कि इंडिया Central Asia रिलेशन में आज की तारीख में चैलेंजेस क्या हैं, तो आप ये दो चैलेंजेस जरूर मेंशन करोगे कि एक तो अफगानिस्तान में आतंकवाद और वहां पे स्थिति जो है वो स्टेबल नहीं है, और दूसरी बात रशिया यूक्रेन क्राइसिस के चलते इन एरियाज की जो इकोनॉमी है वो काफी ज्यादा इंपैक्ट हो रही है क्योंकि ये रशिया के साथ ट्रेड नहीं कर पा रहे हैं because of the sanctions over Russia, right. ठीक है, आने वाले समय में हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स ने और हमारी भारत सरकार ने बोला कि Central Asia के साथ स्टार्टअप्स के डोमेन में हम कोलैबोरेशन करेंगे। मेडिकल टूरिज्म एक ऐसा एरिया है कि Central Asia के देशों में मेडिकल फैसिलिटीज अवेलेबल नहीं है, तो वहां से बहुत सारे लोग जो है वो इंडिया आते हैं अपना इलाज कराने। तो ऐसे में एस जयशंकर ने एक बार ही बोला था कुछ टाइम पहले कि हम Central Asia से मेडिकल टूरिज्म को प्रमोट करेंगे और डायरेक्ट फ्लाइट कनेक्टिविटी जो है वो प्रमोट की जाएगी Central Asia के देशों के बीच में और इंडिया के बीच में, direct flight connectivity, so that connectivity improve हो सके। ठीक है, इसके अलावा आपको पता है कि हमारे क्वाड के अंदर दो पार्टनर्स हैं, यूएस और जापान। यूएस जो है वो Central Asia में C five plus one multilateral format के अंदर बातचीत करता है और जापान जो है Central Asia plus Japan dialogue के अंदर बातचीत करता है। बेसिकली जब हमारे दो एलाई Central Asia के साथ इतना क्लोजली मिले हुए हैं तो हम एक पॉसिबिलिटी एक्सप्लोर कर सकते हैं कि कल को इंडिया, यूएस, जापान और ये सी फाइव जो देश हैं, Central Asia के पांच देश हैं, ये आपस में मिलकर कोई समिट कोलैबोरेशन कर सकते हैं। तो एक वो भी एरिया पॉसिबल है। जैसा आपने देखा होगा कि क्वाड में हम आसियान के देशों के साथ काफी ज्यादा कोलैबोरेट करते हैं। वैसे तो आसियान के देश क्वाड का पार्ट नहीं है, लेकिन फिर भी ऐसे अपना कोलैबोरेशन बढ़ता रहना चाहिए, रिन्यूड मल्टीलेटरलिज्म बढ़ता रहना चाहिए। तो जैसे उधर हम इंडो पैसिफिक एरिया में आसियान के देशों के साथ कोलैबोरेट करते हैं, वैसे ही यहां पे यूएस, जापान और Central Asia के देश मिलकर इंडिया के साथ काफी मल्टीलेटरल कोलैबोरेशन कर सकते हैं, राइट। तो ये है पूरा इंडिया Central Asia रिलेशन, क्या चैलेंजेस हैं और क्या-क्या हमारे को सुधारना है, क्या अच्छा चल रहा है, ये सारी बातें हमने देखी। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में और Current Affairs के साथ। Let's crack it.